यूँ तो हिमाचल प्रदेश में सिर्फ दो ही पार्टियों का वर्चस्व रहा है, लेकिन भविष्य में दो ही पार्टियाँ रहेंगी ये तय नहीं है। उत्तराखंड विधानसभा चुनाव 2022 की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आम आदमी पार्टी को सफलता नहीं मिली, लेकिन यहाँ पर कांग्रेस पार्टी को बहुत बड़ी हार मिली है, जिसका सबसे बड़ा कारण आम आदमी पार्टी है। आम आदमी पार्टी को यहाँ हर विधानसभा क्षेत्र से वोट मिले हैं और उन वोटों की वजह से कांग्रेस के बहुत से चेहरे ऐसे हैं जो 500 से 2000 वोटों से अपना चुनाव हारे हैं। लेकिन हिमाचल प्रदेश की जनता की बात की जाए तो जनता इसे पंजाब के नतीजों के साथ जोड़कर देख रही है, जहां पर आम आदमी पार्टी को बड़े स्तर पर सफलता मिली है। ऐसे में अब आम आदमी पार्टी के दो मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश के मंडी में 6 अप्रैल को पहली बड़ी रैली करने के लिए आ रहे हैं। आम आदमी पार्टी के इतिहास की बात की जाए तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने हमेशा सबसे बड़े नेता के गिरेबान में ही हाथ डालकर अपनी पार्टी को स्थापित किया है। यही कारण था कि उत्तर प्रदेश में उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ चुनाव लड़कर अपना दम दिखा दिया था और अब हिमाचल के साथ साथ गुजरात में भी वे पार्टी को सक्रिय कर चुके हैं। अब अरविंद केजरीवाल हिमाचल प्रदेश के दौरे पर आ रहे हैं। हिमाचल के दौरे में मंडी में आना मतलब एक तरह से कहने को तो भाजपा का सबसे मजबूत गढ़ है, क्योंकि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का विधानसभा क्षेत्र और गृह जिला भी मंडी ही है। लेकिन हाल ही में हुई उपचुनावों में लोकसभा सीट पर भाजपा की हार ने ये साबित कर दिया कि अभी भी मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर इतने मजबूत मंडी में नहीं हुए जितना मजबूत कोई भी मुख्यमंत्री अपने जिले में या विधानसभा क्षेत्रों में हो जाता है। मतलब एक बड़ी चुनौती यहाँ पर अब मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और मुख्यमंत्री पंजाब भगवंत मान की तरफ से हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को मिलने वाली है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है। कहा जा रहा है कि मंडी में होने वाली आम आदमी पार्टी की रैली में कई बड़े नेता आप पार्टी का हिस्सा भी बन सकते हैं। हालांकि अगर हम आम आदमी पार्टी की रणनीति की बात करें तो अभी तक उन्होंने किसी भी नेता को टिकट देने की बात नहीं की है। मतलब टिकट के ऊपर किसी को पार्टी के अंदर नहीं लिया जा रहा। ऐसे में बिना टिकट कितने नेता आम आदमी पार्टी में जाएंगे, ये एक बड़ा सवाल है। लेकिन मंडी में बहुत से ऐसे राजघराने हैं जिनके ऊपर सबकी निगाहें टिकी रहेंगी कि आम आदमी पार्टी में ये लोग जाएंगे या फिर नहीं। यहाँ पर अगर हम बात करें तो हमेशा ही राजनीति में मौके की नजाकत को समझते हुए फैसला लेने में माहिर पंडित सुखराम का परिवार सबसे पहले आता है। इसके बाद दूसरा परिवार जिसकी हम बात कर सकते हैं तो वो ठाकुर महेंद्र सिंह का परिवार है। तीसरा परिवार जिसकी हम बात कर सकते हैं वो पूर्व सांसद महेश्वर सिंह का परिवार है, जो खुद के लिए कुल्लू से और बेटे के लिए बंजार से भाजपा से टिकट मांग रहे हैं।
इसके अलावा पूर्व भाजपा के अध्यक्ष खीमीराम क्या फैसला लेंगे, इसके ऊपर भी सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। ये वो चार बड़े परिवार हैं जो मंडी लोकसभा की राजनीति में अच्छा खासा प्रभाव रखते हैं। इसके साथ ही रोहित धामी मनाली में किस तरह की राजनीति करेंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। कुल्लू से सुंदर सिंह ठाकुर को कांग्रेस का टिकट मिलना लगभग तय है। ऐसी स्थिति में अरुण शर्मा, जो कि होटेलियर भी हैं और कांग्रेस पार्टी के महासचिव भी हैं, वे क्या निर्णय लेते हैं, इसके ऊपर भी आम आदमी पार्टी की निगाहें टिकी हुई हैं। कुल्लू से कांग्रेस नेता सत्यप्रकाश का नाम भी चर्चा में है। सराज विधानसभा की बात करें तो मुख्यमंत्री का विधानसभा क्षेत्र है, लेकिन यहाँ पर भी चेतराम ठाकुर और जगदीश रेड्डी आमने सामने राजनीतिक लड़ाई कांग्रेस की लड़ रहे हैं। हालाँकि मुख्यमंत्री के सामने उनके कद इतने बड़े नहीं हैं कि कोई बड़ी टक्कर मुख्यमंत्री को दे पाएँगे, लेकिन उसके बाद भी कांग्रेस पार्टी को छोड़ेंगे या नहीं, ये सवाल बना हुआ है। अगर छोड़ते हैं तो आम आदमी पार्टी में जाएँगे या नहीं जाएँगे, ये भी चर्चा का विषय बना हुआ है। इसके बाद नाचन विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो यहाँ पर पूर्व प्रधान जबना चौहान लगातार सक्रिय है। इसके साथ ज्ञान चौहान जो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के खास हैं, वे भी राजनीतिक लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा जसवीर सिंह जो जिला परिषद सदस्य हैं और युवा चेहरे हैं, इनके ऊपर भी निगाहें रहेंगी कि ये क्या करने वाले हैं। जोगिंदर नगर से विधायक प्रकाश राणा जो अभी आजाद है, वे अपने भविष्य को लेकर क्या फैसला लेते हैं, उनकी नजदीकियाँ ठाकुर महेंद्र सिंह के साथ बहुत अधिक है। तो ये माना जा रहा है कि जिस तरह से उनको ठाकुर महेंद्र सिंह रास्ता दिखाएँगे, उसी तरह से वे आगे का काम करेंगे। सुंदरनगर से रूप सिंह ठाकुर परिवार एक बड़ा परिवार भाजपा का है और अभिषेक ठाकुर लगातार सक्रिय राजनीति में सुंदरनगर से हैं। धूमल गुट से ये परिवार आता है और कहीं ना कहीं जयराम ठाकुर को इनकी राजनीतिक सक्रियता हमेशा खलती रही है। ऐसे में अब देखना ये होगा कि ये क्या फैसला लेते हैं। अगर हम प्रदेश में अनुसूचित जाति का वोट बैंक इस पर नजर दौड़ाएँ तो बहुत बड़ा deciding vote bank Himachal Pradesh का अनुसूचित जाति का वोट बैंक रहता है। हिमाचल प्रदेश में इस समय एक महत्वपूर्ण नाम सोलन जिला से तरसेम भारती का आता है, जो भाजपा में बहुत से महत्वपूर्ण पदों पर रहे हैं और बड़ा राजनीतिक कद उनका हिमाचल प्रदेश में है। और ऐसी स्थिति में ये कहा जा सकता है कि तरसेम भारती भी एक बड़ा झटका भाजपा को केजरीवाल के इस दौरे में दे सकते हैं, क्योंकि भाजपा में उन्हें भी धूमल गुट के होने का नुकसान हुआ है। किन्नौर जिला की बात करें तो यहाँ पर भाजपा से ही दरकिनार किए हुए नेता पूर्व विधायक तेजवंत नेगी है, जिन्हें सिर्फ इस बात का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है कि वे धूमल परिवार के साथ जुड़े हुए नेता हैं और उनके समर्थक हैं। अब उनकी राजनीति किस तरफ जाएगी ये भी बड़ा सवाल है। सरकाघाट से मनीष ठाकुर जिला परिषद सदस्य है और लगातार जनता के बीच में है और उनका चुनाव लड़ना भी लगभग तय है। ऐसी स्थिति में ठाकुर क्या आम आदमी पार्टी का दामन थामेंगे या नहीं थामेंगे, ये भी देखने योग्य होगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का दौरा हिमाचल प्रदेश का होने जा रहा है। इस दौरे से बहुत सी बातें कांग्रेस और भाजपा के भीतर स्पष्ट होंगी। कांग्रेस और भाजपा के नेता दावा कर रहे हैं कि आम आदमी पार्टी का कोई प्रभाव हिमाचल प्रदेश में नहीं होगा। पंजाब में ऐतिहासिक जीत के बाद आम आदमी पार्टी के हौसले बुलंद है। चुनौती यहां पर सीधी मंडी से जयराम ठाकुर को ही सबसे पहले अरविंद केजरीवाल देने आ रहे हैं। आम आदमी पार्टी को लेकर कितना अधिक जोश हिमाचल प्रदेश में है या फिर नहीं है, ये भी इस दौरे में स्पष्ट हो जाएगा। जिस तरह की स्थिति हिमाचल प्रदेश में इस समय बनी हुई है, ऐसी स्थिति में कांग्रेस और भाजपा नेताओं का ये कहना कि हिमाचल प्रदेश में आम आदमी पार्टी अपना वजूद स्थापित नहीं कर पाएगी, थोड़ी जल्दबाजी होगी। कई बड़े-बड़े परिवार हिमाचल प्रदेश में हैं जो पिछले साढ़े चार साल से राज्य में सक्रिय राजनीति से कटे रहे। हालांकि उन्होंने काफी प्रयास भाजपा में अपनी वापसी के लिए किए, लेकिन उनकी बात नहीं बन पाई। यही स्थिति हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी के भीतर भी है और अब कांग्रेस पार्टी में भी टिकट लेने वाले चेहरे काफी ज्यादा है, जिनको जहां टिकट मिलेगा उस पार्टी में ये शामिल हो जाएंगे। आम आदमी पार्टी का ध्यान हिमाचल प्रदेश में उन नेताओं पर रहेगा जो भाजपा से छूट कर आएंगे। कांग्रेस से बहुत से नेता ऐसे हैं जिन्होंने टिकट की कीमत पर आम आदमी पार्टी में जाने की बात कही थी, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने स्पष्ट कर दिया है कि टिकट की कीमत पर किसी भी नेता को पार्टी में शामिल नहीं किया जाएगा। अरविंद केजरीवाल को हिमाचल प्रदेश में संजीवनी कहां से मिलेगी, कौन से नेता हिमाचल प्रदेश में आम आदमी पार्टी का दामन थामेंगे, ये भविष्य के गर्भ में है। लेकिन हिमाचल में जो लोग तीसरे विकल्प की तलाश में हैं, उनको आम आदमी पार्टी की हिमाचल में दस्तक राहत दे सकती है।